नमस्कार, मैं हूँ वरुण सिंह और आप देख रहे हैं Square Feat India. घर हर कोई खरीदना चाहता है, अपने सपनों का घर हो यह हर किसी की ख्वाहिश होती है, पर क्या हर कोई वो घर खरीद पाता है? नहीं। क्यों? क्योंकि सबसे ज़्यादा मायने जो रखता है वो है पैसे। और आज हम बात करने वाले हैं कि भारत के यानी देश के उन आठ महत्वपूर्ण शहरों में पिछले साल प्राइजेस में कितनी बढ़ोतरी हुई, यानी जो घर की कीमतें थी उसमें कितने प्रतिशत पर स्क्वायर फीट जो आप रेट देते हैं उसमें कितने प्रतिशत बढ़ोतरी हुई है, इंक्रीज। जो आप देख रहे हैं अपने स्क्रीन पर वो एक चार्ट है और ये चार्ट आपको बताएगा कि mumbai एनसीआर यानी national capital region, Bengaluru, Pune, Chennai, Hyderabad, Kolkata और अहमदाबाद, इन आठ शहरों में किस तरीके से होम प्राइसेस जो हैं, रेसिडेंशियल प्राइसेस जो हैं, उनका क्या हाल रहा है। दरअसल आप देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा बदलाव नहीं आया है। केवल आप चेन्नई, हैदराबाद को छोड़ दें और कुछ हद तक बेंगलुरु को छोड़ दें, यानी इन सदर्न स्टेट्स के अलावा सदर्न डिस्ट्रिक्ट्स और जो सिटीज़ हैं साउथ के, उनको अगर छोड़ दें तो आपको कहीं ज़्यादा कोई फ़र्क नज़र नहीं आएगा। हम एक एक करके हर एक शहर की तरफ बढ़ेंगे। तो mumbai की बात करते हैं। एच टू जो लिखा हुआ है, एच टू का यानी है जो साल का 2021 का आधा हिस्सा है, सेकेंड हाफ जो है, यानी आप दिसंबर, नवंबर, अक्टूबर, सितंबर, अगस्त और जुलाई, ये जो छः महीने हैं उस दौरान जो प्राइजेस हैं कितने हैं फ़िलहाल एवरेज जो प्राइजेस बता रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ है कि चौहत्तर हज़ार एक सौ दस रुपये प्रति स्क्वायर मीटर, या आप स्क्वायर फीट में ट्रांसफ़र करेंगे उसे तो six thousand eight hundred eighty five. आप कहेंगे कि mumbai में कहाँ इतने सस्ते घर मिलते हैं, तो ये एवरेज है एमएमआर रीजन का, यहाँ पर हमने एवरेज लिया हुआ है। तो एवरेज जो एक साल के अंदर है इसमें केवल एक प्रतिशत बढ़त हुई है। जी हाँ, पिछले साल यानी 2021 में जब हम उसको कंपेयर करते हैं 2020 से, तो mumbai और mumbai के इर्द गिर्द इलाकों में 12 महीनों में जो बढ़त हुई है प्राइस में वो केवल एक प्रतिशत प्राइस बढ़ा है। छः महीने में, यानी जो हम मैंने अभी आपको गिनाया जो छः महीने साल के जो हैं उसके एवज में हम साल के शुरुआती छः महीनों को जब कंपेयर करते हैं तो दो प्रतिशत की बढ़त हुई है।
हम वहाँ से मूव करते हैं एनसीआर में। एनसीआर यानी नेशनल कैपिटल रीजन, वहाँ पर सेकेंड हाफ 2021 में जो एवरेज प्रति स्क्वायर मीटर रेट है वो है पैंतालीस हज़ार दो सौ इकतालीस रुपये और यही प्रति स्क्वायर फीट रेट है चार हज़ार दो सौ तीन। ये एवरेज है। यहाँ आपको 2020 के मुकाबले 2021 में एक प्रतिशत की घटौती दिखेगी, एक प्रतिशत कम हो गए हैं रेट्स। जो हमने छः महीने का अगर बात करें तो उसमें एक प्रतिशत की बढ़त। बेंगलुरु, वहाँ पर एवरेज स्क्वायर मीटर रेट है पचपन हज़ार चार सौ पैंतीस। स्क्वायर फीट में जब हम ट्रांसलेट करते हैं उसे तो वो हो जाता है पाँच हज़ार एक सौ पचास रुपये प्रति स्क्वायर फीट। यहाँ पर जो 12 महीने में बदलाव हुआ है वो चार प्रतिशत है और जो छः महीने का बदलाव है वो है पाँच प्रतिशत। पुणे में जो एवरेज पर स्क्वायर मीटर रेट है वो है तिरालीस हज़ार छप्पन रुपये और average per square feet rate चार हज़ार रुपये है। यहाँ पर ना तो 12 महीने में कोई बदलाव हुआ है और ना ही पिछले छः महीने में, तो शून्य प्रतिशत रहा है। चेन्नई, आप इस पूरे लिस्ट में ध्यान दें तो सबसे ज़्यादा बढ़त अगर कहीं हुई है तो वो चेन्नई में है, वो सात प्रतिशत है। तो चेन्नई में जो एवरेज प्रति स्क्वायर मीटर रेट है वो है तिरालीस हज़ार पाँच सौ चौरानवे और स्क्वायर फीट में जब हम उसे ट्रांसलेट करते हैं तो हो जाता है चार हज़ार पचास रुपये। हैदराबाद की तरफ रुख करते हैं। हैदराबाद में जो एवरेज स्क्वायर मीटर रेट है वो है पचास हज़ार आठ सौ छः रुपये और प्रति स्क्वायर फीट में अगर हम ट्रांसलेट करते हैं इसे तो वो हो जाता है चार हज़ार सात सौ बीस। बारह महीने में ये बदलाव पाँच प्रतिशत रहा है। कलकत्ता, कलकत्ता में चौंतीस हज़ार छः सौ छः रुपये प्रति स्क्वायर मीटर है। प्रति स्क्वायर फीट एवरेज है तीन हज़ार दो सौ पंद्रह रुपये। यहाँ पर शून्य प्रतिशत बढ़त हुई है। अहमदाबाद में भी शून्य प्रतिशत बढ़त ही हुई है। यहाँ पर आपको हम बता दें average per square metre rate है तीस हज़ार एक सौ उनतालीस रुपये और जो स्क्वायर फीट में होता है वो है दो हज़ार आठ सौ प्रति स्क्वायर फीट। यहाँ पर मैंने पहले ही बताया आपको कि शून्य प्रतिशत आपने देखा है कि कोई भी बदलाव हुआ है। तो mumbai में पर स्क्वायर मीटर और पर स्क्वायर फीट रेट सबसे ज़्यादा है पूरे देश भर में। mumbai के बाद बेंगलुरु आता है और बेंगलुरु के बाद हैदराबाद। तो ये तीन टॉप हैं जहां सबसे महंगे पर प्रति स्क्वायर मीटर प्रति स्क्वायर फीट घर हैं। इसके अलावा जो बदलाव आपने देखा, आप चार्ट में देख सकते हैं कि केवल सदर्न सिटीज़ को छोड़ दें, बेंगलुरु, चेन्नई और हैदराबाद, तो बाकी सब जगह पे या तो ज़ीरो या तो एक परसेंट का ही बढ़त हुआ है बारह महीने में रेट में।
तो आपने देखा कि किस तरीके से घर की कीमतों में क्या फ़र्क पड़े हैं पिछले साल 2021 में। Square Feat India dot com ये एक real estate news वेबसाइट है और ये Square Feat India का चैनल। हम हमारे चैनल और वेबसाइट के ज़रिए आप तक real estate जगत से जुड़ी हुई इसी तरीके के महत्वपूर्ण जानकारियाँ लेकर आते हैं। यदि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक और शेयर भी कर सकते हैं। इसके अलावा ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमारे website square feet India dot com पर विजिट भी कर सकते हैं। ये वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।